Hi guys welcome और welcome back to my channel guys आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ Depiwhite skin lightening cream का एक कंप्लीट ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करने वाली हूँ, जिसमें मैं आपको इस क्रीम से रिलेटेड पूरी और बिल्कुल सही इन्फॉर्मेशन दूँगी। गाइस डेपी वाइट क्रीम एक मेडिकेटेड स्किन लाइटनिंग क्रीम है, जो कि आपको डॉक्टर द्वारा तब प्रिस्क्राइब की जाती है अगर आपके चेहरे में पिगमेंटेशन हो, मिलाजमा हो या डार्क स्पॉट्स हो। इनमें से कोई भी कंडीशन आपको होती है तो ये क्रीम आपको डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है और ये काफ़ी इफ़ेक्टिव भी होती है पिगमेंटेशन पे, डार्क स्पॉट्स पे, मिलाजमा पे। बहुत कम टाइम में आपको इससे अच्छा रिजल्ट मिल जाता है। लेकिन क्या इससे मिलने वाला रिज़ल्ट परमानेंट होगा? क्या एक बार इसको इस्तेमाल करने के बाद दोबारा आपकी पिगमेंटेशन वापस नहीं आएंगी? और क्या ये आपके स्किन के लिए सेफ़ है? क्या आप इसे लॉन्ग टाइम के लिए इस्तेमाल कर सकते हो? इसमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट हैं और उन इंग्रेडिएंट से आपको क्या क्या साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, इसके बारे में डॉक्टर्स आपको नहीं बताते। इवन यूट्यूब में भी डेपी वाइट क्रीम के ऊपर जो वीडियोस बनाई गई हैं, उनमें से ज़्यादातर वीडियोस में डेपी वाइट क्रीम को as a skin whitening cream, रंग गोरा करने की सेफ़ क्रीम के तौर पर ही बताया जाता है, जो कि सच नहीं है। इससे होने वाले नुकसान के बारे में आपको कोई नहीं बताता। तो आज इस वीडियो में मैं आपको इस क्रीम की बिल्कुल सही और पूरी इन्फॉर्मेशन दूंगी, जो कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगी अगर आप डेपी वाइट क्रीम को इस्तेमाल करने की सोच रहे हैं। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर वॉच करें। इस वीडियो के बाद आपको ये बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगा कि डेपी वाइट क्रीम आपको इस्तेमाल करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो गाइस सबसे पहले बात कर लेते हैं डेपी वाइट क्रीम के प्राइस और पैकेजिंग की। Guys Depiwhite cream doctor Reddy's laboratory limited का प्रोडक्ट है। क्योंकि ये एक मेडिकेटेड क्रीम है तो इसकी पैकेजिंग भी बहुत ही simple white and pink colour के ट्यूब पैकेजिंग में ही आती है। और इसकी जो क्वांटिटी होती है वो होती है पंद्रह ग्राम और पंद्रह ग्राम ट्यूब का जो एमआरपी है, प्राइस है, वो है फाइव फिफ्टी थ्री रुपीज़, यानी कि पाँच सौ तिरपन रुपये। ये क्रीम आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में मिल जाती है और ऑनलाइन भी ये ईजिली अवेलेबल है।
अगर अब मैं बात करूँ डेपी वाइट क्रीम के यूजेस की कि कौन कौन से स्किन प्रॉब्लम में डेपी वाइट क्रीम यूज़ की जाती है, तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये एक medicated anti pigmentation, anti dark spots cream है, जो कि pigmentation, melasma, hyperpigmentation और डार्क स्पॉट्स के लिए यूज़ की जाती है, डॉक्टर द्वारा दी जाती है। इसके अलावा कई लोग डेपी वाइट क्रीम को अपने स्किन टोन को लाइट करने के लिए, रंग को गोरा बनाने के लिए, इवन टोन बनाने के लिए और ग्लोइंग बनाने के लिए भी करते हैं। अगर मैं बात करूं इसके रिज़ल्ट की कि क्या इसके इस्तेमाल से आपका रंग गोरा होता है, आपकी पिगमेंटेशन यानी कि झाइयाँ, मिलाजमा, डार्क स्पॉट्स सही हो जाते हैं और क्या इससे आपकी स्किन इवन टोन हो जाती है, तो येस, ये क्रीम काफ़ी इफ़ेक्टिव है इन सभी कंडीशन में, लेकिन इसका जो असर है वो टेम्परेली होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, डेपी वाइट क्रीम आपकी स्किन प्रॉब्लम का परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है। इससे जो रिज़ल्ट मिलता है वो तब तक ही मिलता है जब तक आप इस क्रीम को इस्तेमाल करते हैं। Just like steroids cream, although ये क्रीम डॉक्टर्स द्वारा दी जाती है, बट अगर आप इसके इंग्रेडिएंट चेक करेंगे तो आप देखेंगे कि ये केमिकल और नेचुरल दोनों ही तरीके के इंग्रेडिएंट से बना गया है।
और सबसे मेन चीज़ ये है कि इसमें जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है हाइड्रोकिनोन, जो कि आपके स्किन को लाइटनिंग इफ़ेक्ट देता है। और हाइड्रोकिनोन आपको पता है कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्टीरॉयड है, स्किन के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। कई कंट्रीज़ में ये इंग्रेडिएंट जो है वो बैन हो चुका है पूरी तरीके से और इससे स्किन कैंसर भी हो सकता है। हाइड्रोकिनोन के अलावा भी इसमें alcohol, mineral oil, parabens, perfume और भी ऐसे कुछ केमिकल्स डाले गए हैं जो कि स्किन के लिए बिल्कुल भी सेफ़ नहीं होते हैं। इसके अलावा इस क्रीम में कोजिक एसिड, ग्लिसरीन और ग्रेप सीड्स ऑयल भी डाला गया है जो कि नेचुरल हैं, लेकिन फिर भी मैं इस क्रीम को किसी को भी यूज़ करने के लिए सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि इसमें हाइड्रोकिनोन है और हाइड्रोकिनोन आपके स्किन बैरियर को पूरी तरीके से डैमेज कर देता है और आपकी स्किन आगे चल के बहुत ज़्यादा डैमेज हो जाती है, पतली हो जाती है और भी बहुत सारे स्किन प्रॉब्लम आती हैं हाइड्रोकिनोन अगर आप लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ करते हैं। तो गाइस, अगर आप मुझसे पूछेंगे कि क्या आपको डेपी वाइट क्रीम इस्तेमाल करनी चाहिए, तो मैं इस क्रीम को इस्तेमाल करने की किसी को भी सलाह नहीं दूंगी। अगर आपकी पिगमेंटेशन है, मिलाज़मा है, डार्क स्पॉट्स हैं, तो फिर आप कोई नेचुरल इंग्रेडिएंट बेस्ड क्रीम इस्तेमाल कीजिए जिससे कि आपको रिज़ल्ट थोड़ा सा लेट मिलेगा, लेकिन वो आपके स्किन के लिए सेफ़ होगा, ऑल्दो आपके स्किन को कोई हार्म भी नहीं करेगा। तो ओवरऑल डेपी वाइट क्रीम इस्तेमाल करने की मैं तो किसी को सलाह नहीं दूंगी क्योंकि ये एक हाइड्रोकिनोन बेस्ड क्रीम है जो कि हमारे स्किन के लिए बिल्कुल भी सेफ़ नहीं है।